नमस्कार दोस्तों, मैं हूं lakshit sethiya और आप देख रहे हैं Interakt. आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप WhatsApp पे प्रोफेशनली ऑनलाइन सेलिंग कर सकते हैं। जी हाँ, प्रोफेशनली यानी कि WhatsApp या WhatsApp business पे नहीं, कंप्यूटर पे WhatsApp API के साथ ऑटोमेशन के साथ किस तरीके से आप WhatsApp पे सेल कर सकते हो, ताकि आप एक साथ 100-200 नहीं हजारों कस्टमर्स के साथ एक साथ सेलिंग कर सकें। तो गाइस, अगर आपका बिजनेस WhatsApp पे है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और हाँ, इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि कैसे आप WhatsApp API से और Interakt के साथ अपना WhatsApp स्टोर क्रिएट कर सकते हो। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों, WhatsApp पे प्रोफेशनली सेल करने के लिए सबसे पहली जो चीज आपको चाहिए होगी वो है WhatsApp Business API, जो कि एक्चुअली एक चाबी है। और फिर आपको क्रिएट करना होगा Interakt में अपना अकाउंट, जो उस चाबी का ताला है। बेसिकली आप WhatsApp Business API को Interakt के साथ कनेक्ट करते हो और फिर आप WhatsApp पे प्रोफेशनली सेल करना शुरू कर देते हो। जैसे कि सिम और फोन होता है, वैसे ही WhatsApp Business API और Interakt होता है। अब आप में से कई लोग पूछेंगे कि ये WhatsApp API कैसे मिलता है। WhatsApp API लेने के लिए आपको सबसे पहले Interakt में जाना है, Interakt में साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आपको अपने Interakt के अकाउंट को अपने Facebook के साथ कनेक्ट करना है। साइन अप करने के बाद आपको 14 दिन का फ्री ट्रायल मिल जाएगा, जिसमें आप 14 दिन तक के Interakt को फ्री में यूज कर सकते हो और देख सकते हो कि कैसे WhatsApp Business API के थ्रू बिजनेस को मैनेज किया जाता है। तो 14 दिन तक के आप पूरे फीचर्स को अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हो और उसके बाद अपना Facebook business को वेरीफाई करा के अपने API को लाइव कर सकते हो। तो ये प्रोसेस बहुत ही आसान है। अगर आपको डिटेल में समझना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे देता हूँ, आप देख सकते हैं। और हाँ, बाय the way, अगर आपको कोई भी दिक्कत आई, कोई भी प्रॉब्लम आई, तो आप ये जो WhatsApp नंबर दिख रहा है ना, इस पे इजीली कॉन्टेक्ट करके हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी हम उसको सॉर्ट करेंगे और आपका WhatsApp Business API और Interakt का अकाउंट सेटअप करने में आपकी मदद करेंगे। अब एक बार अपनी प्रोफाइल को अच्छे से सेटअप करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का पैनल आ जाएगा। इस पैनल से आप अपने पूरे बिजनेस का WhatsApp इजीली मैनेज कर सकते हो। इस पैनल में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आपको प्रोफेशनली WhatsApp पे सेलिंग करने पे मदद करेंगे। तो मैं आप सभी को क्विकली इस पैनल के जो मेन मेन फीचर्स है वो बताता हूँ। जब भी कोई कस्टमर चैट इनिशिएट करता है तो वो कुछ इस तरीके से दिखती है। आप किसी भी चैट को ओपन करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि कस्टमर ने क्या लिखा है। आप इजीली उस कस्टमर के डेटाबेस को सेव कर सकते हो। इसको स्मार्ट कार्ड्स बोलते हैं। यहाँ पे आप इजीली कस्टमर के डेटा को सेव कर सकते हो। अगर आपको कोई भी नोट लिखना है कस्टमर से रिलेटेड तो आप नोट लिख सकते हो। अगर वो कस्टमर किसी स्पेसिफिक कैटेगरी का है तो आप उस कस्टमर को टैग करके भी रख सकते हो, तो वो कस्टमर उस पर्टिकुलर कैटेगरी में टैग भी हो जाएगा। सपोज अगर कोई online seller shoes, watches, glares अलग अलग आर्टिकल सेल कर रहा है, तो जो भी उसके शूज के कस्टमर है वो उसको शूज के नाम पे टैग करके रखेगा। जो वॉचेस के कस्टमर है उनको वॉचेस के नाम पे टैग करके रखेगा। इस तरीके से आप अलग अलग कस्टमर की कैटेगरी के हिसाब से उनको टैग करके रख सकते हैं। फिर आप नीचे देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स है जो कस्टमर्स के साथ चैट करने पे बहुत ज्यादा मदद करते हैं, जैसे कि क्विक रिप्लाईज है। आप बहुत सारे क्विक रिप्लाईज पहले से बना के रख सकते हैं और जब भी आपका कस्टमर उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे तो आप इजीली उस टेम्पलेट को सेंड कर सकते हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स है जो आपके कस्टमर के साथ चैट को और भी इजी बना देते हैं। अब जो इसमें सबसे इंटरेस्टिंग फीचर है वो ये है कि आप अपनी कस्टमर की चैट्स को अपने टीम मेंबर को भी असाइन कर सकते हैं, क्योंकि जब आप बहुत सारे लोगों के साथ बिजनेस करते हो आप अकेले ही सारे चैट्स को मैनेज नहीं कर पाओगे। तो आप यहाँ से अपनी टीम मेंबर क्रिएट कर सकते हो और चैट्स को अपनी टीम मेंबर को असाइन कर सकते हो और इस तरीके से आप अपनी प्रॉपर सेल्स टीम क्रिएट कर सकते हो और मैनेज कर सकते हो। और इसके अलावा हर किसी को बल्क WhatsApp मार्केटिंग चाहिए, मतलब बल्क में अपने सारे कस्टमर्स को मैसेज भेजने का कोई टूल चाहिए होता है। और अब आप ऑफिशियली WhatsApp की मदद से अपने सारे कस्टमर को नोटिफिकेशन मैसेज भेज सकते हो। शर्ते वो कस्टमर आपका ऑप्ट इन कस्टमर होना चाहिए, मतलब वो कस्टमर को नॉलेज होना चाहिए कि आप उनको मैसेज भेजने वाले हो। अगर आपके पास ऑप्ट इन कस्टमर्स है तो आप सारे कस्टमर्स को एक टेम्पलेट क्रिएट करके नोटिफिकेशन मैसेज भेज सकते हो। लेकिन इस वीडियो में मैं आप सभी को इससे भी बेहतरीन दो ऐसे फीचर्स बताऊंगा जो आपको WhatsApp पे सेलिंग करने पे बहुत ज्यादा मदद करेंगे। सबसे पहला फीचर है कैटलॉग फीचर और दूसरा फीचर है पर्सनलाइज्ड टेम्पलेट फीचर। इन दो फीचर्स के साथ आप लिटरली बहुत बड़े स्केल पे WhatsApp पे ऑनलाइन बिजनेस कर सकते हो। अब आप WhatsApp पे अपने सारे कस्टमर्स को कैटलॉग मैसेजेस भेज सकते हो। देखिए, अभी तक के हम अपने कस्टमर्स को अपना कैटलॉग पीडीएफ के थ्रू भेजते थे या फिर लिंक के थ्रू भेजते थे, तो बहुत सारे कस्टमर्स है वो पीडीएफ खोल के नहीं देखते थे, लिंक खोल के नहीं देखते थे और बहुत सारी सेल्स वहां पे रुक जाती थी। लेकिन अब ये फीचर आ चुका है जिसमें जो WhatsApp का कैटलॉग मैसेज है ये आप बल्क में अपने सारे कस्टमर्स एक झटके में सेंड कर सकते हो और यही है कैटलॉग फीचर जो आपकी सेल्स को बहुत इंक्रीज कर देगा। आइए मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि कैसे इसको स्टार्ट करना है। सबसे पहले आपको कॉमर्स सेटिंग्स में जाना है। कॉमर्स सेटिंग्स में जाने के बाद आपको सारी डिटेल्स फिलअप करना है, जितने भी प्रोसेस दिए हुए हैं इसको कंप्लीट करना है और अपना WhatsApp पे स्टोर सेटअप कर लेना है। ये भी करने का जो पूरा प्रोसेस है ये एक वीडियो में आपको समझ आ जाएगा जो मैं डिस्क्रिप्शन पे दिया हूँ। अब एक बार सेटअप करने के बाद जब आप कस्टमर्स को मैसेज भेजेंगे तो आपका मैसेज कस्टमर्स को कुछ इस तरीके का दिखेगा और इतना आसान हो जाएगा उसके लिए प्रोडक्ट सेलेक्ट करना और आपको बताना कि कौन सा प्रोडक्ट उनको खरीदना है। यहाँ से कस्टमर्स इजीली आपके साथ चैट कर सकते हैं, इजीली आपकी वेबसाइट पे आ सकते हैं, इजीली बाय कर सकते हैं। आप ये catalogue message one on one करके भी भेज सकते हो और एक साथ बहुत सारे कस्टमर्स को भी भेज सकते हो। तो अब जब भी आपके पास न्यू प्रोडक्ट का स्टॉक आए आपको सिर्फ एक कैटलॉग मैसेज बनाना है और सारे कस्टमर्स को एक बार में सेंड कर देना है। अब बात करते हैं दूसरे सबसे अच्छे फीचर की जो है पर्सनलाइज्ड टेम्पलेट। देखिए, एक बार कस्टमर को प्रोडक्ट दिखाने के बाद बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप किस तरीके से कस्टमर्स के साथ सेल्स कर रहे हैं। सेल्स करने के लिए कम्युनिकेशन बहुत जरूरी होती है और कम्युनिकेशन अच्छी करने के लिए पर्सनलाइज्ड कम्युनिकेशन करना बहुत जरूरी होता है। सपोज मैं अपने कस्टमर को बोलूंगा कि hi, how can I help you, और वहीं दूसरी तरफ अगर मैं अपने कस्टमर का नाम जानता हूं और उसको इस तरीके से बोलता हूं कि hi Shyam, how are you, तो दोनों चीजों में डिफरेंस आ जाता है। एक में मैं उसका नाम नहीं जानता हूं, एक में मैं उसके नाम से उसको बुलाता हूं। जब भी कस्टमर को आप उनका नाम लेके बुलाते हैं या फिर उनकी कोई इंफॉर्मेशन लेके आप उनसे कम्युनिकेट करते हो, एक पर्सनल रिलेशनशिप क्रिएट होता है, जिस रिलेशनशिप से सिर्फ एक बार सेल्स नहीं होती, मल्टीपल बार सेल्स होती है। और अब आप इस तरीके का पर्सनलाइज्ड टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। आपको नाम याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, Interakt ऑटोमेटिकली आपके कस्टमर का नाम याद रख लेगा और जब भी आप टेम्पलेट मैसेज भेजोगे कस्टमर को, वो कस्टमर के नाम से उनको जाएगा, तो एक अलग इंपैक्ट पड़ेगा।
अब मैं आपको बताता हूँ इसको क्रिएट करना कितना आसान होता है। सबसे पहले आपको टेम्पलेट्स में जाना है। टेम्पलेट में जाने के बाद आपको क्रिएट टेम्पलेट वाली बटन पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ से अपने कस्टमर्स के लिए पर्सनलाइज टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हो। अब जैसे कि मैंने बताया, पर्सनलाइज मतलब आप कस्टमर का नाम डाल सकते हो, ब्रांड लोगो डाल सकते हो, कोई भी कस्टमाइज इमेज डाल सकते हो, मीडिया फाइल डाल सकते हो और भी ऐसी बहुत सारी चीज ऐड कर सकते हो जिससे आपके कस्टमर को पर्सनलाइज्ड मैसेज जाएगा। तो पर्सनलाइज्ड मैसेज भेजने से पहले आपको पर्सनलाइज्ड टेम्पलेट क्रिएट करना पड़ेगा जिसको WhatsApp अच्छे से वेरीफाई करेगा। एक बार वेरिफिकेशन करने के बाद आप उस टेम्पलेट को हर कस्टमर को अपने भेज सकते हो। और आपको सबसे बढ़िया चीज बताऊं, इस पूरे वीडियो की सबसे बढ़िया चीज लगेगी, आप इस टेम्पलेट मैसेज पे कैटलॉग मैसेज भी अटैच कर सकते हो। मतलब आप अपने कस्टमर के हिसाब से उसका कैटलॉग अटैच करके सारे उस कैटेगरी के कस्टमर्स को सेंड कर सकते हो। अगर आप किसी भी प्रकार की ऑनलाइन सेलिंग करते हो और आपको पता है कि WhatsApp की पावर क्या है, तो आप इस फीचर से बहुत ज्यादा बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। तो ये थे Interakt के WhatsApp पे सेल करने के लिए कुछ ऐसे फीचर्स जो आज तक के किसी भी प्रकार के प्लेटफॉर्म पे लॉन्च नहीं हुए। लेकिन रुको रुको, अब मैं आप सभी को कुछ ऐसे एडवांस फीचर भी बता देता हूं जो हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को समझ ना आए, लेकिन ये फ्यूचर होगा। सबसे पहली चीज ऑटोमेशन मैसेज। अब आप Interakt में ऑटोमेशन मैसेज सेंड कर सकते हो। मतलब जो भी कस्टमर आपको मैसेज भेजेगा उसका ऑटोमेटिकली उसको रिप्लाई चले जाएगा। उस रिप्लाई के बाद भी कस्टमर जो भी मैसेज भेजेगा फिर आपकी तरफ से एक रिप्लाई चले जाएगा। इस तरीके से आप पांच लेवल का ऑटोमेशन Interakt के अंदर सेटअप कर सकते हो। उसके बाद है Shopify इंटीग्रेशन। हमारे साथ बहुत सारे Shopify पे सेल करने वाले लोग हैं जो Shopify पे अपनी वेबसाइट बना के ऑनलाइन सेलिंग करते हैं, उनके लिए Interakt के बहुत अच्छे फीचर्स हैं। आप सीधा Shopify स्टोर पे जाके Interakt को अपनी Shopify वेबसाइट के साथ कनेक्ट कर सकते हो और फिर जो जो कस्टमर्स आपकी वेबसाइट पे आए आप उसको Interakt पे ला सकते हो। जो जो कस्टमर सपोज प्रोडक्ट बुक करने के बाद उसको अबेंडेंट करके रखा है, मतलब अभी तक की चेकआउट नहीं किया है, सिर्फ अभी तक के अपने कार्ट में रखा है, आप उनको WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हो। आप WhatsApp पे अपने कस्टमर्स को ट्रैकिंग डिटेल्स भेज सकते हो। आप WhatsApp में अपने कस्टमर्स के लिए फीडबैक फॉर्म भेज सकते हो। ऐसे बहुत सारे फीचर्स है जिससे आप Interakt के साथ अपनी Shopify वेबसाइट को अपग्रेड कर सकते हो। अब मान के चलते हैं कि आपकी Shopify की वेबसाइट नहीं है, आपकी खुद की बनाई हुई वेबसाइट है, कस्टम बिल्ट वेबसाइट है, उस पर भी आप एपीआई इंटीग्रेशन कर सकते हो। मतलब ये सारी चीजें आप एक कस्टम बिल्ट वेबसाइट पे भी कर सकते हो। अब आपने देखा ही होगा बहुत सारी वेबसाइट पे WhatsApp के कुछ इस तरीके के विजेट्स होते हैं, तो ये विजेट भी आप Interakt के साथ क्रिएट कर सकते हो और अपनी वेबसाइट पे लगा सकते हो। और एट दी एंड दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज, और वो है एनालिटिक्स। बिजनेस को ग्रो करने के लिए डेटा की बहुत जरूरत होती है, नंबर की नॉलेज रखने की बहुत जरूरत होती है कि आखिर में कितने लोग आपके पास आए, कितने लोग आपसे कन्वर्ट हुए, कितने लोगों को आपने मैसेज भेजा, कितने लोगों ने आपको रिस्पॉन्ड किया। ये जो डेटा है ये आपके बिजनेस को ग्रो करने पे बहुत मदद करता है। Interakt में आपको अपने whatsapp commerce की सारी एनालिटिक्स एक जगह पे देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों हमने ये समझा है कि WhatsApp पे एफिशिएंटली कस्टमर्स के साथ सेलिंग करने के लिए तीन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहली चीज होती है स्केल, कि आप एक साथ हजारों कस्टमर्स के साथ ऑनलाइन सेलिंग कर पाए। दूसरी चीज चाहिए होती है स्पीड, WhatsApp पे आप स्पीड से सेल कर पाए। और तीसरी चीज चाहिए होती है पर्सनल इंटरेक्शन, कि आप जिनके भी साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं आपका एक पर्सनल कनेक्शन रहे। और Interakt के साथ ये तीनों चीजें पॉसिबल है। आप हजारों ऑप्ट इन कस्टमर्स के साथ सेलिंग कर सकते हैं, कैटलॉग मैसेज भेज सकते हैं, ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, आप ऑटोमेशन सेटअप करके या टीम क्रिएट करके स्पीड इंक्रीज कर सकते हो, जिससे आप कम समय में बहुत सारे कस्टमर्स के साथ डील कर सकते हो। और एट द एंड आप पर्सनलाइज कम्युनिकेशन के थ्रू, पर्सनलाइज मैसेज के थ्रू एक कस्टमर रिलेशनशिप बिल्टअप कर सकते हो, जिससे आपका इंटरेक्शन कस्टमर के साथ और बढ़ जाएगा और इवेंचुअली आपकी एक ब्रांड वैल्यू क्रिएट होगी। तो ना ही सिर्फ आप Interakt के साथ अपनी WhatsApp selling शुरू कर सकते हो, बल्कि अपने WhatsApp business को तेजी से ग्रो भी कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। कोई भी डाउट है Interakt से रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर करना और इसी तरीके की वीडियोस हमारी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलता हूं अगली वीडियो में।